तो आज के इस वीडियो में पुनता इसी बारे में हम सभी जानेंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के अपने इस यूटूब चैनल जीवन जीने की कला में आईए उपाय जानते हैं एक छोटा चम्मच शहद लीजिए आधा चम्मच डाल चीनी का पाउडर लीजिए और निम्बू के टुकडे और अधरक का टुकडा डाल लीजिए इसके बाद इसे गर्म पानी में ढाल करके उबाल लीजिए और दिन में आपको 2-3 बार इसका सेवन करना है इससे आपको फायदा होगा फीवर आपका खत्म होने लगेगा और जुकाम फटने लगेगा इसके अलावा खटे फलों का सेवन खटे फलों में विटामिन C की मातरा अधिक होती है यह विटामिन हमारे इम्मून सिस्टम को बढ़ाता है आप संतरा निम्बू, अनानास, चेर इत्यादी फलों को खा सकते हैं इसके अलावा विटामिन C ब्रोकली में भी पाया जाता है इस बात का जरूर ध्यान रखें कि अधिक मातरा में इनका सेवन हानिका रखो सकता है इसलिए हर रोज नियमित मातरा में इसका सेवन करें आपको फायदा होगा इसके अलावा लहस आप इसके अलावा आप इसे कच्चा भी खा सकते हैं इसको सर्सों के तेल में पका करके खाएंगे तो स्वाधिष्ट भी हो जाता है और यह छाती और गले पर लगाने से आपको लाप भी देता है अगर कफ की समस्या है तो पक करके बाहर आ जाता है इससे जुकाम बहुत जल करना निल गिरी तेल की एक या दो बूंद पानी में डाल डीजिए और पानी को उबाल लिजिए। तो आप गर्म दूद के साथ मिला करके पी सकते हैं और साथ ही साथ इसमें आप शहद मिला करके भी पी सकते हैं जिससे आपको और जल्दी आराम मिलेगा इसके अलावा तुलसी जी हां तुलसी बहुत ही लाफकारी और शदिय है इसमें टैनीन, सेवनीन, ग्लाइकोसाइड्स और alkalides पाय जाते हैं जो की antibiotic का कारे करते हैं सर्दी जुकाम के समय तुलसी का काढ़ा बहुत उपयोगी होता है तुलसी का काढ़ा बनाने के लिए आधा ग्लास पाने दो से तीन लोंग और अधरक को लेकर के उबालने आप इसमें अपने अनुसार शहद या चीनी मिला सकते ह इस काढ़े को दिन में दो से तीन बार पिए जिससे आपको बहुत आराम मिलेगा यह कुछ है कैसे तरीके होते हैं जिससे आप सर्दी जुकाम से रहत पी सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार का फिवर हो जाता है तो उसमें आप गिलोए के रसका सेवन कर लें या फिर तक का सेवन करें फिवर उतर जाएगा तो यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए जो की फिवर को कंट्रोल करने से रिलेटेड रही ऐसी ही नौलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ओन कर नई जानकारी के साथ तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्थ रहें यह वीडियो आप सभी देख रहे थे अरवेदिक उप्चार चैनल के माध्यम से ऐसी ही नई वीडियो जाप सभी को मिलती रहेंगी हमारे साथ बने रहें धन्यवाद नमस्कार दोस्तों